सब्सक्राइब नाओ और प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अन अपडेट नेवर मिस अन अपडेट आतर में पूरा दिखना ज़राब सकीप मत करना है अंगर आप हमारी चैनल में पहली बारा आäch है तो चैनल को पूरा है और पूरा नहीं तो वीडियो को लाइक कर दे तो चले दोस्तो बीना देर करते वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो 1991 में सड़क फिल्म आई थी अगर दोस्तो उस फिल्म की स्टोरी की बात करूँ तो एक युवक को एक वेश्चियाई से प्यार हो जाता है और उन दोनों को समाज स्विकार नहीं करता कुछ इस तरह की स्टोरी दीखाई गई है इस फिल्म में बहुत ही भैतरिन तरीके से और इस फिल्म को डायरेक्शन दिया है जाने माने डायरेक्टर मायस भट ने दोस्तो स्टार कास की बात करें तो इस फिल्म में बॉलीवूट के खलना है यानि कि संजाइदत, पूजा भट और दीपक तीजोरी जैसे बड़िया स्टार देखने को मिले थे सड़क फिल्म को 3 करोड के बजेट में बनाया था और उस फिल्म ले अपने लाइफ टेम में 12 करोड का जबर जस्ट बिद्नेश किया था उस टाइम दोस्तों और ये फिल्म सूपर इट साबित हुlles ती अब दोस्तों believes 30 साल के बाद इस फिल्म का पार्ट- ू बनने जा रहा है और इस फिल्म की शूटिंड कमप्लेट हो गई है और इस फिल्म का नाम है सड़क टू इस फिल्म को भी डारेक्शन दे रहे है महस बड़ दोस्तो स्टार कास की बात करें तो हमें ली डूल में संजयदत, आल्यापट, आदीतियरोयकपूर, पूजापट और गुलसन ग्लोवर जैसे बड़िया स्टार देखने को मिलेंगे और इस फिल्म की सिनेमा गिरठी की है जै आई पटेल ने सड़क टू फिल्म को डिश्टूबिट करेंगी फॉक्स्टार स्टूडियो दोस्तो और इस फिल्म को पचास करोर से भी जादा बजेक में बनाये गया है और ये एक मल्टि स्टार फिल्म है दोस्तो और इस फिल्म में एक्शन, रोमैस और इमोशन भरबूर रहेगा दोस्तो में बात करता हूँ सड़क टू फिल्म ओफिशली डिजनी प्लस और ओस्टार प्लस पर रिलीज होगी यानि ये फिल्म OTT ओनलाइन प्लेटफॉम पर रिलीज होगी ये फिल्म थियेटर में रिलीज नहीं होने वाली अगर दोस्तो सड़क टू फिल्म थियेटर पर रिलीज होगी तो ये फिल्म आराम से 200 कड़ों का आकड़ा क्रोस कर देती क्यूंकि इस फिल्म का बर्ज और क्रेस दर्सकों के बीच बहत ही आई है और दोस्तो आलियाबट एक और 90 के दर्सक की फिल्म लेके आने वाली है उस फिल्म का नाम है गंगू बाई काठियावाडी उस फिल्म में वो एक लेडी डॉन गुजराती डॉन का रोल करती नजराएंगी और उस फिल्म को डायरेक्शन दे रहे जाने माने डायरेक्टर सं बाई मचाती है स्टोरी भी दमदार रहती है बेक्राउंड म्यूजिक से लेके सब कुछ बहुत ही बढ़िया रहता है और दोस्तो गंगू बाई काठियावाडी फिल्म में हमें आलिया बट के पती का रोल करते नजराएंगे इम्रान आसमिन ऐसा पहली बार होगा और दोस गंगू बाई काठियावाडी फिल्म की स्टोरी की बात करू तो आलिया बट और इम्रान आसमिन लव मेरेच करते हैं और वो गुजरास से भाग कर मुंबई चले जाते हैं फिर वहां इम्रान आसमिन आलिया बट को बेच देता है कुछ इस तरह की स्टोरी दिखाई है तो दोस्तों आप कौन सी फिल्म के लिए ज्यादा एक्साइटेट है आलिया भटकी सदक टू या फिर गंगु भाई काथिया वाडी हमें कमेंट बॉक्स में लिखके जरू बताना वीडियो पसंद आए तो हमाई चैनल को लाइक करें सेर करें और सब्सक्राइब करना ना